हेलो दोस्तों, मैं Vinod Kumar Chaudhary, ten times Guinness Book of World Record holder, computer और typing से संबंधित नई नई जानकारियों के साथ मैं अपने चैनल के माध्यम से आपके साथ जुड़ता रहता हूं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही साथ बेल आइकॉन का बटन जरूर दबाएं। अभ्यास छः, कक्षा के लिए डी शिफ्ट दबाते हुए ओपन ब्रैकेट का प्रयोग करेंगे, शिफ्ट को छोड़ते हुए के के दबाएंगे। क्षमा के लिए शिफ्ट दबाते हुए ओपन ब्रैकेट का प्रयोग करेंगे, शिफ्ट छोड़ते हुए के ई और के का प्रयोग करेंगे। पक्षी के लिए पी, फिर शिफ्ट दबाएंगे और ओपन ब्रैकेट का प्रयोग करेंगे, शिफ्ट छोड़ते हुए के और एच का प्रयोग करेंगे। वत्स के लिए ओ, शिफ्ट दबाते हुए आर का प्रयोग करेंगे, शिफ्ट को छोड़ते हुए एल दबाएंगे। मम्मी के लिए ई, शिफ्ट के साथ ई दबाएंगे, शिफ्ट छोड़ते हुए ई एच दबाएंगे। कच्चा के लिए डी टाइप करते हुए शिफ्ट दबाएंगे, पी प्रेस करेंगे, शिफ्ट छोड़ते हुए पी के टाइप करेंगे। अगले पेज पे लल्ला के लिए वाई, शिफ्ट के साथ वाई दबाएंगे, शिफ्ट छोड़ते हुए वाई के टाइप करेंगे। मुल्ला के लिए ई क्यू, शिफ्ट दबाते हुए वाई, शिफ्ट छोड़ते हुए वाई के टाइप करेंगे। मेमना के लिए ई एस, शिफ्ट दबाते हुए ई और शिफ्ट छोड़ते हुए यू के टाइप करेंगे। मम्मी के लिए ई, शिफ्ट दबाते हुए ई, शिफ्ट छोड़ते हुए ई एच टाइप करेंगे। चचा के लिए पी, शिफ्ट दबाते हुए पी, शिफ्ट छोड़ते हुए पी के टाइप करेंगे। जन्म के लिए टी, शिफ्ट दबाते हुए वाई, शिफ्ट छोड़ते हुए ई टाइप करेंगे। सत्य के लिए एल, शिफ्ट दबाते हुए आर, शिफ्ट छोड़ते हुए सेमीकोलम का प्रयोग करेंगे। म्यान के लिए शिफ्ट दबाते हुए ई, शिफ्ट छोड़ते हुए सेमीकोलम के यू टाइप करेंगे। सत्या के लिए एल, शिफ्ट दबाते हुए आर, शिफ्ट छोड़ते हुए सेमीकोलम के टाइप करेंगे। अगले पेज पे वुलन के लिए ओ डब्लू वाई एस यू का प्रयोग करेंगे। वामन के लिए शिफ्ट के साथ ओ दबाएंगे, शिफ्ट छोड़ते हुए के, फिर शिफ्ट दबाएंगे डब्लू, शिफ्ट शिफ्ट छोड़ते हुए ई यू टाइप करेंगे। शरीक के लिए शिफ्ट दबाते हुए इन्वर्टेड कोमा का प्रयोग करेंगे, फिर शिफ्ट छोड़ते हुए के जे एच डी का प्रयोग करेंगे। म्यायु के लिए शिफ्ट दबाते हुए ई, शिफ्ट छोड़ते हुए सेमीकोलम के सेमीकोलम डब्लू, और यहाँ पे जो है आप एल्ट का एल्ट दबाते हुए ज़ीरो वन सिक्स वन टाइप करेंगे। ये आपका चंद्र बिंदु आप जो देख रहे हैं, चंद्र बिंदु के लिए जो है ये ऑल्ट प्लस ज़ीरो वन सिक्स वन का प्रयोग हुआ है। इस तरह के ऑल्ट के ऑल्ट के साथ बहुत सारे जो है अक्षर का प्रयोग होता है, बहुत सारी मात्राओं का प्रयोग होता है। इसका मैं एक अलग से जो है आपके लिए वीडियो बनाऊंगा। आप मेरे वीडियो के साथ इसी तरह से जुड़े रहिए, मैं आपको उसे समझाऊंगा। अगला आपका जो वर्ड आता है म्यानी। शिफ्ट के साथ जो है आप सेमीकोलम दबाएंगे, शिफ्ट छोड़ते हुए के यू एच का प्रयोग करेंगे। प्यास, प्यास के लिए शिफ्ट दबाएंगे, फिर आई दबाएंगे, फिर शिफ्ट छोड़ते हुए सेमीकोलम के एल का प्रयोग करेंगे। फिर आता है फ्लावर, इसमें शिफ्ट दबाते हुए आई का प्रयोग करेंगे, शिफ्ट छोड़ते हुए वाई के, फिर शिफ्ट दबाएंगे और डब्लू दबाएंगे, फिर शिफ्ट छोड़ते हुए ओ जे का प्रयोग करेंगे। पुख्ता, आई क्यू शिफ्ट दबाते हुए ओपन ब्रैकेट का प्रयोग करेंगे, शिफ्ट को छोड़ते हुए आर के टाइप करेंगे। कैंपस, डी शिफ्ट दबाते हुए एस का प्रयोग करेंगे, शिफ्ट छोड़ते, छोड़ते हुए फिर शिफ्ट दबाएंगे, फिर ई टाइप करेंगे, फिर शिफ्ट छोड़ते हुए आई एल का प्रयोग करेंगे। पख्तून के लिए आई शिफ्ट दबाते हुए ओपन ब्रैकेट, शिफ्ट छोड़ते हुए आर डब्ल्यू यू का प्रयोग करेंगे। पतलून के लिए I R Y W E का प्रयोग करेंगे। सप्ताह के लिए एल शिफ्ट दबाते हुए आई का प्रयोग करते हुए शिफ्ट छोड़ते हुए आर के जी टाइप करेंगे। व्यवहार के लिए शिफ्ट प्लस ओ शिफ्ट छोड़ते हुए सेमीकोलम ओ जी के जे का प्रयोग करेंगे। साप्ताहिक के लिए एल के शिफ्ट दबाते हुए आई शिफ्ट छोड़ते हुए R K F G D type करेंगे। और अंतिम में साहसिक के लिए L K G F L D type करेंगे। अगले पेज में वामनजी के लिए O K E U T H type करेंगे। शैम्पू के लिए एल शिफ्ट दबाते हुए एस शिफ्ट छोड़ते हुए फिर शिफ्ट दबाएंगे, फिर ई फिर शिफ्ट छोड़ते हुए I W D का प्रयोग करेंगे। कैंपाल के लिए डी शिफ्ट दबाते हुए एस शिफ्ट छोड़ते हुए फिर शिफ्ट दबाएंगे, फिर ई दबाएंगे, फिर शिफ्ट छोड़ते हुए आई वाई के, फिर शिफ्ट छोड़ते हुए शिफ्ट दबाएंगे, फिर डब्लू, फिर शिफ्ट छोड़ते हुए यू टाइप करेंगे। साहित्य के लिए एल के एफ जी शिफ्ट दबाते हुए आर शिफ्ट छोड़ते हुए सेमीकोलन का प्रयोग करेंगे। सामाजिक के लिए एल के ई के एफ टी डी टाइप करेंगे। कमलूम के लिए डी शिफ्ट दबाते हुए ई शिफ्ट छोड़ते हुए ई वाई डब्ल्यू ई का प्रयोग करेंगे। हमीर के लिए जी शिफ्ट दबाते हुए ई ई शिफ्ट छोड़ते हुए ई एच जे का प्रयोग करेंगे। हमारिस के लिए जी शिफ्ट दबाते हुए ई शिफ्ट छोड़ते हुए के एफ जे शिफ्ट दबाते हुए इन्वर्टेड कोमा शिफ्ट छोड़ते हुए के टाइप करेंगे। इसी के साथ आपका अभ्यास छः समाप्त होता है। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।